तो जी, कैसे हैं मेरे बावर्ची लोग? तो आज आप बोलोगे, क्या यार वीडियो की स्टार्टिंग में प्याज टमाटर दिखा रहे हो? अरे ऐसा कुछ नहीं है यार, बहुत ही टेस्टी वाली रेसिपी है आगे। तो सबसे पहले ना प्याज, टमाटर और इस तरीके से हरी मिर्च और एक लाल मिर्च को बॉईल कर लो। फिर जब वो ठंडा हो उसको पीस लो। दूसरी साइड पे थोड़ा सा दही लो, इसके अंदर डाल दो नमक, मिर्च, सूखा धनिया और जितने भी मसाले हो ना सब डाल दो थोड़े थोड़े। फिर उसके बाद अच्छे से मिक्स कर लो। मैरिनेशन एक बार रेडी हो चुका है। मैरिनेशन आप चाहो तो बाहर का जो पैकेट आता है बना बनाया वो भी यूज़ कर सकते हो। चिकन लो, चिकन को अच्छे से मैरिनेशन पे कोट कर दो और 10 मिनट के लिए साइड में रख दो। हाँ भाई, अभी तक तो आप समझ गए होंगे क्या बना रहे हैं। अब बटर दिख गया है, चिकन दिख गया है, तो ऑफकोर्स बटर चिकन बना रहे हैं, लेकिन सिंपल रेसिपी में। तो यहाँ पे हमने ले लिया थोड़ा सा ऑयल, उसके अंदर थोड़ा सा बटर डाला, एक चम्मच के करीब लाल मिर्ची का पाउडर। अब गैस को कर दो थोड़ा सा सिम, जब तक कि हमारा ना थोड़ा सा ऑयल में बबल्स आने लग जाएं। उसके बाद इसमें डाल दो जिंजर गार्लिक पेस्ट और हमारा ये जो बटर चिकन है वो। आपको ना ज़्यादा ऑयल को गर्म नहीं करना है, वरना वो जो लाल मिर्ची डाली है ना वो थोड़ी जल जाएगी। तो इसलिए फिर हमने इसके अंदर हमारा ये जो चिकन है मैरिनेटेड वो डाल दिया। अच्छे से मिक्स कर लो और थोड़ी देर के लिए ना पाँच मिनट के लिए अच्छे से चिकन को कुक कर लो, ताकि वो जो ऊपर उसकी क्रिस्पी सी लेयर बन जाएगी ना, मज़ा आ जाएगा। फिर उसके बाद जो हमने प्याज टमाटर बॉईल करे थे ना, उसका पेस्ट इसमें डाल दो। साथ ही साथ थोड़ा सा नमक डाल दो, एक चम्मच, आधे चम्मच के करीब कसूरी मेथी, एक चम्मच सूखा धनिया का पाउडर और एक चौथाई चम्मच हल्दी डाल दो। इन सबको मस्त अच्छे से मिक्स करो और इसको कवर करके सिम पे पकने के लिए छोड़ दो। एक्स्ट्रा पानी डालने की कोई अभी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि चिकन खुद का पानी भी छोड़ता है। जब ये कवर करके कुक कर लोगे दस मिनट के बाद, दस पंद्रह मिनट में ये ऐसा कुक हो जाएगा। जब ये अच्छे से कुक होगा, इसके अंदर हमने क्रीम डाल देनी है। आप चाहो तो घर की मलाई भी ऐड कर सकते हो। मैंने यहाँ पे जो बाज़ार से नॉर्मल क्रीम आती है बिना मीठे की वो डाली है। इन सबको अच्छे से हमने मिक्स कर लेना है। ऊपर से गरम मसाला डालो, हरा धनिया डालो और सर्व करो। मतलब इतना टेस्टी इजी रेसिपी है ना ये, इसको ज़रूर ट्राई करो। और अगर रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लो और इस रेसिपी को एंजॉय करो नान, परोठे, रोटी या तो फिर चावल के साथ। और अगर रेसिपी अच्छी लग रही हो तो नीचे comment करके भी बताओ यार। अगर ऐसी और भी सिंपल सिंपल रेसिपीज़ देखनी हो तो मेरे चैनल को कर लो सब्सक्राइब। उसमें बहुत सारी रेसिपीज़ मैंने डाली है। वेज लवर्स के लिए भी बहुत सारी रेसिपीज़ है, नॉन वेज लवर्स के लिए भी बहुत सारी रेसिपीज़ है। तो फटाफट से चैनल को कर लो सब्सक्राइब। और आप देख ही सकते हो कितना ज़्यादा टेस्टी लग रहा है ये बटर चिकन। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करो और इसे इंजॉय करो रोटी के साथ, बटर नान के साथ या चावल के साथ। और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और नीचे लाइक बटन को क्लिक करो और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो रेसिपी।